madhya pradesh में होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले हनी ट्रैप कांड चर्चाओं में आ गया। हनी ट्रैप की सीडी को लेकर लगातार सियासत जारी है। madhya pradesh विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष गोविंद सिंह ने हनी ट्रैप की सीडी को लेकर बड़ा बयान दिया था। इसके बाद से लगातार भाजपा और कांग्रेस में हनी ट्रैप की सीडी को लेकर बयानबाजी सामने आ रही है। हाल ही में नेता प्रतिपक्ष के बाद पीसीसी चीफ कमलनाथ ने कहा कि उनके पास हनी ट्रैप कांड की सीडी है, लेकिन मंगलवार को पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ पुराने बयान से किनारा करते हुए दिखाई दिए। उन्होंने पत्रकारों से कहा कि सीडी मेरे पास नहीं है, आप सबसे मैंने कहा था कि मैंने पेन ड्राइव देखी है। बता दें, मंगलवार को कमलनाथ पीसीसी में आयोजित अनुसूचित जाति के कार्यक्रम में शामिल होने पहुंचे थे। हनी ट्रैप की सीडी को लेकर कमलनाथ से कहा कि पुलिस अफसरों ने मुझे पेन ड्राइव में वह सब दिखाया था, लेकिन मेरे पास सीडी नहीं है। मैंने पुलिस से कहा कि और जांच करो, ये सही है या गलत है। आजकल कोई भी कुछ भी बना लेता है। मैं ऐसी कोई चीज़ नहीं करना चाहता जिससे madhya pradesh की बदनामी हो। इसके आगे क्या हुआ पता नहीं। पीसीसी चीफ कमलनाथ से तत्कालीन डीजीपी को लेकर जब सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि मैं भूल गया। तीन चार पुलिस अधिकारी आए थे, उन्होंने अपने लैपटॉप में मुझे दिखाया था जो एक मिनट चालीस सेकंड का था। मैंने तीस सेकंड देखा। मैं पेन ड्राइव अपने पास रखना नहीं चाहता था। नेता प्रतिपक्ष गोविंद सिंह के साथ होने के सवाल पर नाथ ने कहा कि सिंह को सीडी भाजपा वालों ने ही दी थी। बता दें, हनी ट्रैप में गठित एसआईटी कमलनाथ से कथित सीडी पेनड्राइव अब तक हासिल नहीं कर सकी है। भोपाल के जिला कोर्ट में अगली सुनवाई चौदह जनवरी को है। एसआईटी के इंस्पेक्टर श्रीकांत चौरसिया ने कोर्ट में अपने बयान में कहा कि उन्होंने पूर्व मंत्री को धारा 107 दंड प्रक्रिया संहिता और धारा इक्यानवे के तहत नोटिस दिया था, लेकिन वह लीगल एडवाइजरी शशांक शेखर ने यह कहकर लौटा दिया कि कमलनाथ बाहर है। गौरतलब है कि हनी ट्रैप मामले में 2019 इंदौर में पांच महिलाओं और एक चालक को गिरफ्तार किया गया था। उस समय प्रदेश के मुख्यमंत्री कमलनाथ थे।
बहुतों के पास है, मेरे पास क्या है? बहुतों के पास हनी ट्रैप की ड्राइव है। कोर्ट में तो ये बाद में गया, ड्राइव तो पहले आई, तो बहुतों के पास है, पत्रकारों के पास है।